नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ वक्ता। आज सवालों से पवार गैंग को सुलगाएंगे, जिसमें एक बहुत ही बड़ा चौंकाने वाला खुलासा होगा, क्योंकि ईडी ने Maharashtra में sharad pawar के एक और करीबी नेता Praful Patel के यहां छापेमारी की है। उनकी Ceejay House की प्रॉपर्टी को सीज किया गया है। ये छापेमारी भी sharad pawar के दूसरे नेता यानी nawab malik की तरह दाऊद इब्राहिम से कनेक्शन पर की गई है। Praful Patel पर आरोप है कि उन्होंने दाऊद इब्राहिम के सहयोगी गैंगस्टर Iqbal Mirchi से प्रॉपर्टी का सौदा किया है। इस खुलासे ने हर किसी को दंग कर दिया और sharad pawar के भी हाथ पांव फूल गए हैं, क्योंकि जांच की आंच उन तक भी पहुंच सकती है, जिससे सवाल सुलग रहे हैं।
क्या नवाब के बाद Praful Patel भी होंगे गिरफ्तार? Praful Patel का क्या है दाऊद इब्राहिम से कनेक्शन? क्या sharad pawar तक भी पहुंचेगी जांच की आंच? क्या sharad pawar की प्रॉपर्टी भी खंगालेगी ईडी?
ये सवाल इसलिए ही सुलग रहे हैं क्योंकि Praful Patel पर यह कार्रवाई भी Iqbal Mirchi case में हो रही है। इससे पहले भी ED Praful Patel से दो बार पूछताछ कर चुकी है। इस बार उनकी गिरफ्तारी की बारी है। हो सकता है कि जांच की आंच sharad pawar के पास तक पहुंच जाए, क्योंकि Praful Patel एनसीपी अध्यक्ष sharad pawar के करीबी माने जाते हैं। हाल ही में पार्टी की सभी इकाइयों और प्रकोष्ठों को तत्काल प्रभाव से भंग किया गया था, तो Praful Patel ने ही मीटिंग के बाद ये जानकारी दी थी और अगले ही दिन Praful Patel ईडी की रडार पर आ गए। तो हो सकता है कि दाऊद से कनेक्शन की अपने नेताओं की हर जानकारी sharad pawar को हो। sharad pawar की शह पर ही एनसीपी के नेता फल फूल रहे हों। जिस तरीके से एक के बाद एक एनसीपी नेता का दाऊद से कनेक्शन निकल रहा हो, वो वाकई sharad pawar को रडार पर ला रहा है। क्यों? क्योंकि sharad pawar की भी कई ऐसी संपत्तियां हैं जो अब ईडी की रडार पर आ सकती हैं और उनका कनेक्शन भी दाऊद इब्राहिम से निकल सकता है। इसलिए ईडी जैसे ही Praful Patel के यहां पहुंची, sharad pawar के हाथ पांव फूल गए, क्योंकि डर यही है कि अगला नंबर उनका भी हो सकता है। अगर बात करें Praful Patel के दाऊद कनेक्शन की, तो अंडरवर्ल्ड डॉन Iqbal Mirchi के साथ Praful Patel के लेन देन की जानकारी सामने आई थी। पता चला कि दीपक सलवार एयर सेक्टर में एविएशन डील में शामिल था। Praful Patel को भी 6 जून को लेन देन के सिलसिले में पूछताछ के लिए पेश होने का आदेश दिया गया था। इससे अंडरवर्ल्ड से कनेक्शन वाले वित्तीय लेन देन का पर्दाफाश हुआ। इससे पहले भी ईडी ने Ceejay House में Iqbal Mirchi से जुड़ी दो मंजिलों को सीज किया था। दरअसल Praful Patel ने Iqbal Mirchi की पत्नी के साथ 2019 में पैसों का लेन देन किया था। इस बारे में भी ईडी ने Praful Patel के खिलाफ जांच की और पूछताछ की। Praful Patel के परिवार से जुड़ी Millennium Developers Private Limited company ने Iqbal Memon के परिवार से वर्ली की जमीन को लेकर सौदा किया था। ये जमीन वर्ली के नेहरू तारा मंडल के पास है। यहाँ मिलेनियम डेवलपर्स ने 15 मंजिला इमारत खड़ी की। इसी इमारत का नाम Ceejay House है। इसी इमारत की 4 मंजिलों पर ईडी ने सीज कर दिया है। Praful Patel के परिवार से संबंधित ये जमीन पहले Iqbal Mirchi की पत्नी हजरा मेनन के नाम पर थी, लेकिन Praful Patel ने 2019 में Iqbal Mirchi से जमीन का सौदा करने के आरोप पर सफाई देते हुए कहा था कि उन्होंने या उनके परिवार के सदस्यों ने डी कंपनी के Iqbal Mirchi से कोई डील नहीं की। मेनन परिवार से ये जमीन 1990 में ही एम के मोहम्मद नाम के शख्स को बेच दी गई थी और अगर इस जमीन का मेनन परिवार से संबंध था तो 2004 में इस जमीन की डील की गई थी। सारे कागजात जिलाधिकारी के सामने रखे गए थे, तभी प्रशासन को आगे आकर इस डील को रोक देना चाहिए था। अब बचने के लिए Praful Patel नई नई नौटंकी कर रहा है, लेकिन आपको याद होगा कि दाऊद इब्राहिम से जुड़े जमीन मामले में ही sharad pawar का चहेता nawab malik जेल गया था। nawab malik पर भी हेराफेरी करके औने पौने रेट में जमीन हड़पने का आरोप है। nawab malik के केस में भी sharad pawar पर कई आरोप लगे थे और यही वजह थी कि sharad pawar बार-बार नवाब की गिरफ्तारी को लेकर छाती पीट रहे थे। nawab malik पर लगे आरोपों पर भी एक बार नजर डाल लीजिए, क्योंकि कुछ इस तरह के आरोप एनसीपी नेता nawab malik पर लगे हैं। बाकायदा कोर्ट ने माना है कि nawab malik जानबूझकर और सीधे तौर पर मनी लॉन्ड्रिंग जैसे अपराध में शामिल थे। नवाब पर आरोप लगाया गया है कि गोवा वाला कंपाउंड की जमीन को हासिल करने के लिए nawab malik ने साजिश रची थी। उन्होंने दाऊद की बहन हसीना पारकर के साथ कई बार मीटिंग की और मनी लॉन्ड्रिंग भी की थी। यानी दाऊद गैंग से संबंध रखकर मलिक ने गोवा वाला कंपाउंड की जगह हासिल की थी। वो दाऊद जिस पर देश में आतंकी हमलों का आरोप है, जिसने मुंबई बम धमाके करवाए, हजारों बेगुनाहों को मौत की नींद सुला दिया, आज उसी दाऊद की शरण में आकर sharad pawar के नेता फल फूल रहे हैं, करोड़ों की संपत्ति औने पौने दामों में खरीद रहे हैं। जब महाविकास अघाड़ी के हाथ में सत्ता थी तो नवाब से लेकर Praful Patel तक सभी ने सरकारी पद का दुरुपयोग किया, देश की साख को भी ठेस पहुंचाने की कोशिश की। nawab malik की तरह इस Praful Patel को भी सलाखों के पीछे डाल देना चाहिए। इससे भी ईडी को सख्ती से पूछताछ करनी चाहिए कि आखिर इसका आका कौन है और दाऊद से कनेक्शन पर इसने प्रॉपर्टी लेन देन के अलावा क्या-क्या अवैध काम किए हैं। अब वो दिन भी दूर नहीं है जब पवार का ये नेता Praful Patel भी सलाखों के पीछे बैठा दिखाई देगा और तो और पूछताछ में पवार के सारे काले चिट्ठे भी उगलेगा, क्योंकि जिस तरह से एनसीपी नेता ही दाऊद के गुर्गे निकल रहे हैं वो अपने आप में कई सवाल खड़े कर रहे हैं और ये साबित कर रहे हैं कि दाऊद से इनका कनेक्शन देश के लिए खतरा है।
इससे जांच की आंच sharad pawar तक पहुंचना भी लाजमी है, क्योंकि पवार की भी कई संपत्तियां शक के दायरे में आ रही हैं। अब ईडी जल्द इस पर इस शक को भी दूर करेगी और पवार को भी रडार पर लेकर खुलासा करेगी कि आखिर उनकी संपत्तियों का भी दाऊद से तो कनेक्शन नहीं, क्योंकि बिना किसी शह के उनके करीबी नेता दाऊद तक नहीं पहुंच सकते। तो यहां दाल में सब कुछ काला लग रहा है और मामला दाऊद से जुड़ा है तो बेहद गंभीर है। ऐसे में जांच एजेंसी को पवार को रडार पर लेकर सारा राज उगलवाना चाहिए। वैसे भी शिंदे के हाथ में Maharashtra की बागडोर जाते ही इनकी उल्टी गिनती शुरू हो गई है। पवार गैंग के एक एक काले कारनामे को शिंदे नजदीक से जानते हैं और यही रीजन है कि अब शिंदे भी पवार के खिलाफ जांच आगे बैठाएंगे और काले इनके सारे कारनामों को उजागर करेंगे। सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। कल फिर नए सवालों के साथ पेश होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV, उत्तर प्रदेश।